गाइस पिछले कुछ दिन पहले भारा सरकार ने 59 चैनिज एप को बैन कर दिये ते जिसमें की टिक टक यूसी बाउजर सेट जेंडर मिला करके और भी कई सारे पॉपलर एप्लिकेशन सामिलते लेकिन गाइस एक और बड़ी खवर निकल कर आ रही है कि पप जी फेस्बूक इ लाइन कर दिया गया है और के वह बैन किया गया है तो अगर आप जाना चाहते हो तो आप इस वीडियो को लास्ताइक जरूद देखते रहेगा तो चलिए गाइस इंडियन आर्मी ने अपने जवानों के लिए 89 एप को बैन कर दिया है जिसमें से फेस्बूक इंस्ट्रेग जो हुँआ है जिसका लिस्ट आपको वीडियो के डिश्येयं कर दिया है और वाहिए आप को से बताओं जैसे कि आप देख सकते हो कि कि लोशी grasp को लेकर के कि इतना दादा उस पर आतंग चाया हुआ मतलब कि दिन पर दिंग कुछ नहीं कुछ नया बखेरा स्टार्ट होई जाता है तो देश की सेप्टी के लिए देश की प्राइबेसी के लिए इन सारे एप्स को बैन कर दिया गया है इंडियन आर्मी की तरफ से अब मैं आपको एक ए पीछे बैक ग्राउंड दिखता है तो जैसी फोटो को पोश्ट करेंगे तो इंडिया के खिलाब बहुत सारे देश है जो कि दुसमें है तो कहीं ने कहीं उन फोटो के साथ पता लगाए जा सकता है जो भी उनका पीछे का बैक्रांड होगा उनकी मदद से ट्रेक किया जा स है लिएंडियन आर्मी ने इन सारे अपू già दिया गया तो मतलब कि जो भी लोग इंडियन आर्मी में है यहा पर घ्याटे लोगों को यह आप जोगो क्यूंข lg करना चाहिए जो भी यहाँ पर उन लोगों ने अपना चांव बनाकि रख angef कि अभी के अभी उन सारे एप्स को अकाउंट को डिलीट कर दीचिए क्योंकि हो सकता है आपके साह बुड़ा हो जाए या फिर आपकी जो भी प्राइवेसी हो आपकी जो भी प्रसनल इंफॉर्मेशन हो कहीं ने कहीं लीग हो रही है अब मैंने यहां पर बहुत सारे लोगों को की फेस्बुक पर डला होता है तो मैं उनसे करना चाहता हूं कि वहां पर अपना प्रफाइल को लॉग कर दे या फिर उन्हें आप एडिट करके वहां से हटा दे तो गैस उमीद करते हैं कि आप लोग अच्छी तरीके तरह सामझ चुकेंगे कि किसलिए इंडियन आर्मी न ने ओन्दे इंडियन आर्मी ने आर्मी करते हैं कि आप लोग।